अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं Sheeba Stitches। ये देखना, ये वेलवेट का फैब्रिक है, ऑफ वाइट है ये। और हमने प्लाजो की कटिंग कर ली है और इस तरह से हमें उल्टा रख देना है यहाँ पे। और देखना, हम प्यारा सा इस प्लाजो पर डिज़ाइन बनाएंगे। और यहाँ पे हमें दो इंच पर इस तरह से निशान लगा देना है यहाँ पे। और दो इंच पर हम इस साइड में निशान लगाएंगे जिससे कि हमें नीचे से फोल्ड करना है। और यहाँ पे सीधा एक मार्क करेंगे। ये देखना, बहुत ही आराम से और बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगी। और एक निशान हम सेंटर में लगाएंगे। ये देखना, यहाँ पे हम एक निशान और लगा लेंगे इस तरह से। निशान को हम डार्क कर लेंगे यहाँ पे। और एक पैटर्न हमने इस तरह इस तरह से कटिंग कर लिया है यहाँ पे। और ये हम कटिंग कर लेंगे और ये सेंटर में हम ये रखेंगे और इस तरह से निशान लगा लेंगे। ये देखना इस तरह से। और दूसरे एक इंच का गैप लेते हुए हम बीच में और दूसरा भी हम इसी तरह से निशान लगाएंगे और हम एक इंच का गैप रखेंगे। और यहाँ पे भी हम इसी तरह से ये भी निशान लगा लेंगे। और देखना, हम इस साइड में भी ये निशान लगा लेंगे। ये देखना, पूरे निशान हमने नीचे के लगा चुके हैं और ऊपर हम यहाँ पे रखेंगे, दोनों के बीच के बीच में रखते हुए हम यहाँ पे इस तरह से रखेंगे। ये देखना इस तरह से। और यहाँ पे भी हम इस तरह से रखेंगे। इस तरह से निशान हम पूरी प्लाजो पे इसी तरह से निशान लगा लेंगे पोंचों पर। और इस साइड में भी हम इसी तरह से निशान लगाएंगे। ये देखना, पूरे निशान हमने लगा लिए हैं इस तरह से। और हमें यहाँ पे इस तरह से इन्हें कटिंग करेंगे क्योंकि ये स्ट्रेचेबल फैब्रिक है, इसके धागे नहीं निकलते। यहाँ पे भी इस तरह से हम कटिंग करेंगे। जो हमने निशान लगाया था उसी निशान पर हम ये कटिंग कर लेंगे। ये देखना इस तरह से। दूसरा भी हम इसी तरह से कटिंग करेंगे। पूरे हम इसी तरह से हम कटिंग कर लेंगे।
ये देखना इस तरह से, इस तरह से हमें पूरे कटिंग कर लेने हैं। ये देखना हमने नीचे नीचे के कटिंग कर लिए हैं, ऊपर के भी हम इसी तरह से कटिंग कर लेंगे। ये देखना हमने पूरे कटिंग कर लिए हैं। और लेंगे हम ये भी वेलवेट का फैब्रिक है, ये लेंगे हम, ये भी स्ट्रेचेबल फैब्रिक है और इस तरह से हम रखेंगे, इसे इस तरह से बिछाएंगे फैब्रिक को, इसके ऊपर ये अच्छे से हम इस तरह से बिछा लेंगे। हम हाथों की हेल्प से इसे प्रेस करेंगे जिससे कि इसमें एक भी बल ना आए और पूरे पे हम इस तरह से पिनअप करेंगे। ये देखना इस तरह से हम पूरे को पिनअप कर दिया है। ये देखना इस तरह से। और इसे मशीन की हेल्प से हम यहाँ पे एक पैर की सिलाई रखेंगे। ये देखना जो मशीन का पैर होता है इसकी एक सिलाई, पैर की सिलाई रखेंगे हम और इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखना क्योंकि मैं गोलाई पे सिलाई लगा रही हूँ, इसे बहुत ही धीमे धीमे चलानी है मशीन, बहुत ही आराम आराम से। और इस तरह से क्योंकि गोलाई पे आराम आराम से रोक रोक के मशीन चलानी पड़ती है। ये देखना इस तरह से, इस तरह से हमने एक रेडी कर लिया है और यहाँ पे धागा कट करेंगे और दूसरा भी हम इसी तरह से रेडी करेंगे। एक बार सिलाई करने के बाद हाथों से प्रेस कर देना जिससे कि हमारे कोई बल ना आए। इस तरह से ये देखना इस तरह से हम सिलाई लगाते जाएंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें ताकि मैं भी मोटिवेट हूँ आपके लिए इसी तरह नए नए डिज़ाइन बनाती रहूँ। और कमेंट में ज़रूर बताना आपको ये प्लाजो डिज़ाइन कैसा लगा है। ये देखना पूरे पे हमने इस तरह से सिलाई लगा ली है और पीछे के धागे हम इस तरह से कटिंग करेंगे। मैं एक भी धागा नहीं छोड़ती, पूरे में इसी तरह से कटिंग कर देती हूँ धागे। और एक्स्ट्रा फैब्रिक हम दोनों साइड से इसी तरह से कटिंग करेंगे और इस साइड से भी हम ये फैब्रिक कटिंग कर देंगे इस तरह से।
ये फैब्रिक उतना ही रखना है जो हमने अलग से फैब्रिक लगाया है। ये फैब्रिक उतना ही रखना है जितना हमारी सिलाई में, टेरी की सिलाई में आ जाए, इसे कट मत करना। ये देखना यहाँ पे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये देखना यहाँ पे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और सिलाई लगा देंगे यहाँ पे। और ये टेरी की सिलाई हम यहाँ पे इस तरह से लगाएंगे क्योंकि हमारा ट्राउज़र बनकर रेडी हो चुका है दोनों पहुँचे। और इस तरह यहाँ पे भी हम सिलाई लगा देंगे। ये देखना कितना प्यारा सा हमारा ट्राउज़र डिज़ाइन बनकर रेडी हो चुका है। आज के लिए इतना ही काफ़ी, मिलती हूँ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।